Welcome to super fast English academy दोस्तों। दिल्ली पुलिस यानी उसके अंदर MTS का जो भी अभी एडमिट कार्ड आए हुए हैं, उनके काफ़ी सारे कमेंट आ रहे हैं। उनमें से मैंने सिर्फ एक कमेंट लिया है और उसमें मैं आपको बताने वाला हूं कि देखिए जो केंद्र का सर्टिफिकेट के बारे में जो आपको प्रॉब्लम हो रही है वो एक्चुअल में रियलिटी क्या है। देखिए हमेशा याद रखना, अगर मेरे चैनल पर कोई भी न्यूज़ आपको बताई जाएगी तो एक कंफर्मेशन समझ लेना कि वो बिल्कुल एग्जैक्ट है, उसमें कुछ भी चेंज नहीं है, ये फिक्स है, वही चीज मैं आपको बताता हूं। देखिए आपने नोटिफिकेशन नहीं पढ़ा है, उसमें स्पेशल लिखा हुआ है और ये बात सबको पता होती है। ओबियसली जब आप फॉर्म भरवाते हैं तो साइबर कैफे वाले भैया भी वो भी ये बात को बोलते हैं कि अगर आपके पास केंद्र का सर्टिफिकेट है तो आप ओबीसी लिखिए, अगर केंद्र का सर्टिफिकेट नहीं है तो आप जनरल लिखिएगा उसमें। अब देखो मैं आपको बताता हूं कहां पर नोटिफिकेशन में स्पेशल लिखा हुआ है, कोई ज्यादा प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, मैं पूरा डिटेल आपको बताता हूं ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो। देखिए मैं आपको दिखा देता हूं। देखिए कमेंट था राहुल सिंह और उन्होंने पूछा सर इसका मतलब क्या है केंद्र सर्टिफिकेट, मतलब ये कंफ्यूज्ड है, इनको समझ में नहीं आ रहा है मैंने क्या बोला। देखिए मैं आपको यहां पर सबसे पहले बताता हूं, ध्यान से समझ लो जल्दी जल्दी इस वीडियो को। देखिए यहां पर लिखा हुआ है सबसे पहले आपका लिखित परीक्षा नहीं रिटन पेपर होगा। इसके बाद क्या होगा कि आपका ट्रेड टेस्ट होगा, ट्रेड टेस्ट ठीक है, जो भी आपने पोस्ट भरा है उसके लिए ट्रेड टेस्ट होता है। उसके बाद चिकित्सा जांच होगी यानी मेडिकल होगा आदि सहित भर्ती की समूची प्रक्रिया केवल दिल्ली में ही आयोजित होगी, यानी पहले पेपर, ट्रेड टेस्ट, फिर आपका मेडिकल हो जाएगा। अब देखो आपने अगर एयरफोर्स का ग्रुप सी का यदि पेपर दिया हो तो सेम वैसा ही इसमें होता है। अब देखिए मैं यहाँ पर जो मेन मेन है वो आपको लिखा बताता हूं। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, स्पेशल लिखा हुआ है कि देखिए वरीयता पद कोड पैरा ए में किए गए उल्लेख अनुसार आवेदन प्रपत्र में अवश्य इंगित की जानी चाहिए। अब ये तो बात अच्छी लिख रही है, लेकिन यहाँ पर एक चीज और लिखा हुआ है। देखिए यानी कि अपि श्रेणी के अधीन लाभों का दावा कर रहे उम्मीदवार केंद्रीय सूची में अधिसूची जातियों के अनुरूप करेंगे। यह छूट उन उम्मीदवारों के लिए दी जाएगी जिन्होंने राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली सरकार द्वारा प्रमाण पत्र जारी किया गया है। प्रमाण पत्र इस उद्देश्य के लिए सक्षम अधिकार प्राप्त अधिकार से निर्धारित प्रपत्र में जारी किया गया होना चाहिए। समझाऊं आखिर में क्या लिखा हुआ है, ये तो हिंदी है। कोई अन्य प्रमाण पत्र को पर्याप्त प्रमाण पत्र के तौर पर स्वीकार नहीं किया जाएगा। स्पेशल देखना, ये जो लिखा हुआ है वो बताऊंगा लास्ट में। इसके बाद लिख रहा है राज, राजधानी दिल्ली क्षेत्र में, ये वीडियो ध्यान से समझ लो वरना आपको लौटना पड़ेगा, ये हंड्रेड परसेंट बात है। दिल्ली सरकार से जारी प्रमाण पत्र परंतु केंद्रीय सूची में शामिल नहीं, आरक्षण और आयु में छूट उद्देश्य हेतु स्वीकार किए जाएंगे। लिखा गया है कि दर्जे का दावा कर रहे बारे उम्मीदवारों के लिए ये चीज उन्हें नोट कर लेनी चाहिए कि गैर संपन्न वर्ग दर्जा प्रमाण पत्र बंद होने की तिथि अर्थात सोलह एक दो हजार अठारह से पहले तीन वर्ष के भीतर प्राप्त कर लेना चाहिए। और देखो यहाँ पर मैं, हाँ ये भी इसमें डेट लिखी गई है, यानी कि जो आप सर्टिफिकेट आपका जो केंद्र का होना चाहिए वो सोलह एक दो हजार अठारह से पहले का होना चाहिए। जो उम्मीदवार आरक्षित रिक्तियों के तहत विचार किए के इच्छुक हैं, आयु में छूट चाह रहे हैं, उन्हें ट्रे, ट्रे परीक्षा दस्तावेज सत्यापन के समय निर्धारित प्रपत्र में इस तरह से यहाँ पर लिखा हुआ है। चलिए, वो तो खैर उतने काम की चीज नहीं है, यहाँ पर ये स्पेशल लिखा हुआ है। अब समझना मैं क्या बोल रहा हूँ, यानी कि देखो दिल्ली क्या होता है, केंद्र के अंदर आता है, ठीक है, दिल्ली यानी ये केंद्र के अंदर आता है। तो क्या होता है कि जो दिल्ली वाले कैंडिडेट को छोड़ करके अदर जो राज्यों के बच्चे होते हैं, अगर वो ओबीसी में, देखो एससी वाले उनका तो बना होता है, मैक्सिमम क्या होता है ओबीसी वाले कैंडिडेट्स का नहीं बन पाता है, ठीक है। एससी एसटी वालों का सबका होता है केंद्र का सर्टिफिकेट, ठीक है। लेकिन क्या होता है ओबीसी वाले कैंडिडेट क्या होते हैं कि ओबीसी के अंदर दो तरह की कास्ट होती है, एक अपर और एक लोअर होता है, यानी कि एक उच्च होता है और एक निम्न कास्ट, कास्ट होता है। तो क्या होता है कि देखो ये जैसे मान लो यूपी वाले हैं, अब यूपी वाले अगर आप ओबीसी में आते हैं तो अगर यूपी पुलिस का फॉर्म आया तो आपने ओबीसी लिखा है ना, क्यों लिखा है आपने ओबीसी? क्योंकि आपके पास ओबीसी का सर्टिफिकेट है, दिखा देंगे ना आप ओबीसी की छूट मांग रहे हैं तो ओबीसी सर्टिफिकेट होना चाहिए, समझ में आ गया। ऐसे अगर आप दिल्ली में जा रहे हैं यानी दूसरे राज्य में जा रहे हैं, तो दूसरे राज्य में जाएँगे मतलब क्या हो जाएगा कि आप जनरल में आ जाएँगे, यस और नो, दूसरे राज्य में। लेकिन बच्चे सोचते हैं कि वो केंद्र में, और केंद्र में तो सबको रिजर्वेशन मिलता है, नहीं, उनको रिजर्वेशन दिया जाता है जिनका सर्टिफिकेट केंद्र का बना हुआ होता है। आपको अप्लाई करना होता है कि हाँ मैंने अप्लाई कर दिया केंद्र के लिए, वो बन के आ जाता है, मुश्किल से पंद्रह बीस दिन का टाइम लगता है और वो बन के भी आ जाता है, ठीक है। लेकिन जिनकी, अ, ओबीसी के अंदर जिनकी एज थोड़ा अपर होती है उनका वो सर्टिफिकेट नहीं बनता है, ठीक है ना, बहुत बहुत प्रॉब्लम होती है फिर भी नहीं बन पाता। लेकिन, अ, जो निम्न कास्ट होती है उनका वो सर्टिफिकेट ओबीसी से बन जाता है, क्योंकि देखो ओबीसी, एसटी और एससी इन दोनों के लिए आरक्षण दिया जाता है केंद्र के द्वारा। तो केंद्र में अगर आप ओबीसी वाले कैंडिडेट आरक्षण चाहते हैं तो उनका केंद्र का भी सर्टिफिकेट होना चाहिए, उनके राज्य का तो होगा, इसके साथ ही साथ केंद्र का भी होना चाहिए। एक और बात मैं इसमें ऐड कर देता हूं, देखिए आप हमेशा याद रखना, चाहे वो दिल्ली में भर्ती निकली है, चाहे वो, अ, एमपी में निकली है, चाहे वो हरियाणा में निकली है, आप हमेशा अगर आप अं-, अंत से हैं यानी कि किसी अदर राज्य से हैं तो आपको जनरल फॉर्म में भरना होगा, ओबीसी मत डाल देना कभी गलती से, क्योंकि अगर आप देखिए जो भी कुछ भर रहे हैं मतलब उसका सर्टिफिकेट आपको होना चाहिए। अगर आपने टेंथ क्लास लिखा है तो टेंथ क्लास का सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए जब आप चेक कराओगे तो। सेम आपको जनरल फिल करना है, समझ में आ गया। अगर सर्टिफिकेट है सेंटर का तो लिखो ओबीसी, ठीक है, अगर सेंटर का नहीं है सिर्फ आपका स्टेट का ही तो जनरल लिखना। देखो क्या होगा, पहले पेपर होगा, पेपर तो वो देने देंगे, लेकिन पेपर होने के होने के बाद आपका रिजल्ट आएगा और जो भी कैंडिडेट पास होते हैं फिर उनका वेरिफिकेशन होता है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, वहाँ पर उन बच्चों को निकाल दिया जाता है जिनका केंद्र का सर्टिफिकेट नहीं है। इस बात को मैं बार बार बोल रहा हूँ, पिछली वाली वीडियो में भी, लेकिन आपके समझ में नहीं आया था, कोई बात नहीं, आपका अगर सर्टिफिकेट है तो देखो पेपर तो आप देने जा सकते हैं, लेकिन आगे आपको प्रॉब्लम आ सकता है। किसी भी तरह का शंका डाउट मत करना। अगर किसी को मेरी बात समझ में नहीं आई है तो ऐसा करिए आप नोटिफिकेशन को खुद भी आप पढ़ लीजिएगा। मिलता हूं मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों में, लाइक कर दीजिएगा, और इस बात का याद रखना कि ऐसा ना हो कि वहां जाने के बाद पेपर देने के बाद पास भी हो जाए और आप सिर्फ ओबीसी और एससी और जनरल के चक्कर में फंस करके और रह जाए। इस बात का थोड़ा ध्यान रखना। Thank you so much.